नमस्ते गाइज, KSRM Family की टीम से आप सभी के माँ के चरणों में हमारी टीम की ओर से सत सत नमन है। तो आज मदर्स डे है, आप लोगों को मदर्स डे की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए आज के ये वीडियो शुरू करते हैं। यह वीडियो मुख्य रूप से Munger University और तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी में जो लोग भी पार्ट टू में पढ़ते हैं और जिनका पेपर फोर है, जो हिस्ट्री ऑनर्स लिए हैं, उन लोगों का यह लेक्चर सिक्स है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं लेक्चर सिक्स का। इससे पहले लेक्चर फाइव तक अपलोड कर दिया गया है, आप लोग प्ले लिस्ट जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं लेक्चर छः का। तो आप लोगों का पहला क्वेश्चन है, सर रॉबर्ट वालपोल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो रॉबर्ट वालपोल का जन्म सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में इंग्लैंड में हुआ था। कहाँ हुआ था? सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉबर्ट वालपोल कॉमन सभा का सदस्य सत्रह सौ दो ईस्वी में कहाँ से निर्वाचित हुए थे? तो राइजिंग बरो से। कहाँ से निर्वाचित हुए थे? तो राइजिंग बरो से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ आठ ईस्वी में रॉबर्ट वालपोल बना। तो सत्रह सौ आठ ईस्वी में रॉबर्ट वालपोल जो है वो युद्ध मंत्री बना था। क्या बना था? युद्ध मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी में वालपोल नियुक्त हुआ तो वो कोषाध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए थे। किस रूप में? तो कोषाध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, किसके मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री ही राजा का मालिक बन बैठा? तो छोटे पीठ के शासनकाल में अर्थात यंगर पीठ के शासनकाल में मंत्रिमंडल के प्रधानमंत्री ही राजा का मालिक बन बैठा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, जॉर्ज को किस दल का समर्थक प्राप्त था? तो जॉर्ज को व्हिग दल का समर्थक प्राप्त था। इसका आंसर आप लोगों का गलत दिया गया था, जिसकी सही जानकारी आप लोगों को व्हिग दल दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका कथन है राजत्व की शक्ति बढ़ चुकी है, बढ़ रही है और इसे खत्म करना चाहिए? तो ये जॉर्ज डनिंग का कथन है और ये जॉर्ज तृतीय के लिए कहा था। किसके लिए यह कथा कहा था? तो जॉर्ज तृतीय के लिए कहा था। किसने कहा? जॉर्ज डनिंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया बिल पेश किया गया था। तो इंडिया बिल जो है वह फॉक्स द्वारा पेश किया गया था। किसके द्वारा? फॉक्स द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीट किस दल का नेता था? तो पीट जो है वो व्हिग दल का नेता था। किस दल का नेता था? व्हिग दल का नेता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, पीट ने कंसोलिडेटेड फंड की योजना कब तैयार की? तो सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में कंसोलिडेटेड फंड की योजना तैयार की थी पीट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस के साथ पीट ने व्यापारिक संधि की। तो सत्रह सौ छियासी ईस्वी में व्यापारिक संधि की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीट का इंडिया एक्ट पास हुआ। तो पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पास हुआ। कब पारित हुआ पिट्स इंडिया एक्ट? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, महान कॉमनर किसे कहा जाता है? तो महान कॉमनर जो है वो बड़ा पीठ को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? बड़ा पीठ को महान कॉमनर। तो बड़ा पीठ को जो है वो महान कॉमनर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हनोवर वंश के शासकों के में सबसे शक्तिशाली शासक था। तो जॉर्ज तृतीय हनोवर वंश के शासक में सबसे शक्तिशाली शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीट ने कनाडा एक्ट कब पास किया? तो पीट ने सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में कनाडा एक्ट पास किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन एक्ट पास हुआ तो कॉम्बिनेशन एक्ट सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में पास हुआ। कब पास हुआ? सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। इसे ट्रेड यूनियन को अवैध बना दिया था। ये कॉम्बिनेशन एक्ट जो पास हुआ था वो ट्रेड यूनियन को अवैध बना दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, किस सदी में लॉर्ड सभा अस्थाई बन गई? तो चौदहवीं शताब्दी में लॉर्ड सभा अस्थाई बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लेडस्टोन ने कागज कर को रद्द करने के लिए कब प्रस्ताव पेश किया था? तो 1860 ईस्वी में ग्लेडस्टोन ने कागज कर को रद्द करने के लिए प्रस्ताव पेश किया था और अठारह सौ बासठ ईस्वी में फिर इसे हटा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयरिश धर्म संबंधी बिल कब पास किया गया था? तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में आयरिश धर्म संबंधी बिल पास किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बिल को लेकर कॉमन सभा और लॉर्ड सभा के बीच संघर्ष हुआ? तो होम रूल बिल के, के लिए कॉमन सभा और लॉर्ड सभा के बीच संघर्ष हुआ। और ये जो लॉर्ड्स लिखा हुआ है, लॉर्ड्स का मतलब होता है भगवान। तो अंग्रेज सब अपने नाम के आगे लॉर्ड्स लगाते थे, जैसे लॉर्ड कैनिंग, इस तरह से। तो वो लॉर्ड उसके लिए है, अपने लिए नहीं है, अपने लिए सिर्फ कैनिंग ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड सभा ने किस दल का बहुमत था? तो लॉर्ड सभा में विग दल का बहुमत था। आप लोग अगर जैसे कि कंफ्यूजन हो जाए कौन दल है कौन दल है, तो लगभग लगभग क्वेश्चन के आंसर आप लोगों के विग दल होते हैं, तो आप लोग विग दल ही मारेंगे। ओके, अगर आप भूल जाते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हनोवर वंश का पहला शासक था? तो हनोवर वंश का पहला शासक जॉर्ज प्रथम था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, लॉर्ड सभा के सदस्यों पर लगाए गए राजद्रोह और अन्य गुरुतर अपराधों की जांच लॉर्ड सभा में होती थी, जिसे खत्म कर दिया गया। तो 1948 अर्थात उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को खत्म कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं सदी में सुधार आंदोलन का प्रारंभ कहाँ हुआ? तो 19वीं सदी में इंग्लैंड में सुधार आंदोलन का प्रारंभ हुआ था। कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में पियरेज बिल किसने पास किया? तो अर्ल रसेल ने पियरेज बिल को पास किया। अगर आपको लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रहा हूँ तो यूट्यूब में एक फंक्शन आता है, आप आवाज़ को जो है वो नॉर्मल से 0.25 करके भी सुन सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, इंग्लैंड में 1905 ईस्वी में चुनाव में किनकी जीत हुई? तो उदार बल की जीत हुई थी 1905 ईस्वी में इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पार्लियामेंट एक्ट कब और किसके द्वारा पास हुआ? तो पार्लियामेंट 1911 ईस्वी में उदार दल द्वारा पास किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार लॉर्ड सभा स्वतंत्र तथा स्वतंत्र निष्पक्ष विचार वाला सदन नहीं है? देख लीजिए यहाँ क्वेश्चन क्या नहीं पूछ रहा है। तो लास्की के अनुसार लॉर्ड सभा स्वतंत्र और स्वतंत्र तथा स्वतंत्र निष्पक्ष विचार वाला सदन नहीं है। ओके, और देख लीजिए ये उच्च सभा जो है, उच्च सभा का, उच्च सभा को लॉर्ड सभा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लॉर्ड सभा। और निम्न सदा सभा को कॉमन सभा कहा जाता है। इसे भी आप लोग नोट करके रख ले, ये आप लोगों को OBJECTIVE में काम आएंगे। उच्च सभा को क्या कहा जाता है? लॉर्ड सभा। और निम्न सभा और निम्न सदन को क्या कहा जाता है? कॉमन सभा। उच्च सदन को लॉर्ड सभा, निम्न सदन को कॉमन सभा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, राजनीतिक दल की कार्य प्रणाली है। तो राजनीतिक दल की कार्य प्रणाली थी सिरों को गिनना। क्या था? सिरों को गिनना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलियम तृतीय के समय संसद में किस दल की प्रधानता रही? तो विलियम तृतीय के समय व्हिग दल की प्रधानता रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच एकता स्थापित हुई। तो इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच अट्ठारह सौ ईस्वी में एकता स्थापित हुई थी। कब स्थापित हुई थी एकता? अट्ठारह सौ ईस्वी में स्थापित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड में राष्ट्रीय सरकार का निर्माण सम्राट के सुझाव पर हुआ। तो 1931 ईस्वी में इंग्लैंड में राष्ट्रीय सरकार का निर्माण सम्राट के सुझाव पर कब हुआ? 1931 ईस्वी में। यानी 1931 का एक अलग ही चैप्टर है, आप लोग पढ़े होंगे तो बुक होगा तो आप लोग जरूर पढ़े होंगे, अच्छी है वो चैप्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में के आम चुनाव में किसकी विजय हुई? तो अनुदार बल की विजय हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन के आम चुनाव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल्गेरियन ने तुर्की के शासकों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया कब? तो 1876 में, अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में विद्रोह कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजरेली ने प्रिंस ऑफ वेल्स को कब भारत की यात्रा के लिए भेजा? तो 1875 ईस्वी को जो डिजरेली है प्रिंस ऑफ वेल्स को भारत की यात्रा पर भेजा था। 1921 में भी वह आया था, 1921 ईस्वी में भी आया था और 1875 ईस्वी में भारत की यात्रा पर भेजा था। और 1921 अगर ऑप्शन रहेगा तो 1921 भी आप मार सकते हैं, लेकिन ऑप्शन के अनुसार अभी आप लोग यहाँ पर मार सकते हैं B. Okay, next question, stamp act pass किसने करवाया? तो स्टाम्प एक्ट ग्रेनविल ने पास करवाया। कब पास करवाया? तो 1765 अर्थात सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में पास करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाउनसेंड कौन था? तो टाउनसेंड अर्थमंत्री था। कौन था? अर्थमंत्री। ये क्वेश्चन आप लोगों को वेरीफाइड करके लिख ले, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका का जन्म किस घटना के बाद हुआ? तो ये जो है अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका का जन्म हुआ था। और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध में अमेरिका कब कूदा था? आप लोग जल्दी कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि आप लोगों को कल ये क्वेश्चन बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान घोषणा पत्र किसके द्वारा तैयार किया गया? तो जेफरसन के द्वारा स्वतंत्रता संग्राम के दौरान घोषणा पत्र तैयार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम में किस राष्ट्र को पराजित होना पड़ा? तो इंग्लैंड को पराजित होना पड़ा था अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड की पृथकता की नीति के अंत के साथ ही कौन सा युद्ध हुआ? तो 1914 का युद्ध हुआ इंग्लैंड की पृथकता की नीति के अंत के बाद। और इसका पीडीएफ आप लोगों को Telegram channel पर मिल जाएगा। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर सात मई दो हज़ार बाईस, सात मई दो हज़ार बाईस को आप लोगों को इसका पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप वहां जाकर ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध में इटली मित्र राष्ट्रों से जाकर कब मिल गया? तो इटली जो है वो 1915 ईस्वी में जाकर मित्र राष्ट्र के साथ मिल गया, इससे पहले वह धुरी राष्ट्र के साथ था। और 26 अप्रैल 1915 ईस्वी को मिला था। कब मिला था? तो 26 अप्रैल 1915 ईस्वी को। एक्यूरेट डेट ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सैनिकों की हार किस स्थान पर हुई? तो ब्रिटिश सैनिकों की हार पेरिस में हुई। कहाँ हुई? पेरिस में, अर्थात फ्रांस में। फ्रांस की राजधानी होती है पेरिस, पेरिस में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, a counter blast to tobacco का रचयिता कौन था? ये एक बुक है, फेमस बुक है, a counter blast to tobacco, इसके रचयिता थे जेम्स प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, शिक्षित मूर्ख किसे कहा गया है? तो शिक्षित मूर्ख जेम्स प्रथम को कहा गया है। किसे कहा गया है? जेम्स प्रथम को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, गन पाउडर प्लांट किस वर्ष किया गया? तो गन पाउडर प्लांट सोलह सौ पाँच ईस्वी में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन पाउडर प्लांट किसने किया? तो कैथोलिक ने गन पाउडर प्लांट को किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, to law the free monarchies पुस्तक का लेखक था। देख लीजिए ये बुक है और बुक पर आप लोग पैनी नजर बनाए रखेंगे। बुक से आप लोगों के कम से कम चार से पांच क्वेश्चन आने वाले हैं, तो चार से पांच क्वेश्चन का मतलब दस नंबर लगभग आपको बुक से ही मिल जाएंगे। तो to law of the free monarchies के लेखक थे जेम्स प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, टनेज तथा पाउंडेज कर था, तो ये आयात कर पर लगाया जाता था, टनेज तथा पाउंडेज कर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, महान समझौते का प्रस्ताव किस वर्ष रखा गया था? तो महान समझौते का प्रस्ताव सोलह सौ दस ईस्वी में रखा गया था। कहाँ सोलह सौ दस? देख लीजिए ऑप्शन दो में है, अर्थात डी। तो सोलह सौ दस ईस्वी में महान समझौते का प्रस्ताव रखा गया था। तो आज आप लोगों का यह लेक्चर कंप्लीट होता है, कल फिर नेक्स्ट लेक्चर आएगा आप लोगों का, फिर पचास क्वेश्चन का सीरीज। तो आप लोग चैनल पर बने रहे। और आप लोग को बता दूं कि एक से दो दिन में आप लोगों का अब जो है OBJECTIVE बेस्ड के बुक रिलेटेड आ जाएंगे, लेकिन उसमें कितना सही रहता है कितना गलत वो तो पता नहीं है। तो आप लोग जो है आप वीडियो को रेगुलर देखते रहे, क्योंकि इससे आपको फ़ायदा मिलेंगे। अब जो भी आप लोगों को क्वेश्चन कराए जाएंगे वो बिल्कुल अलग होंगे और वो बुक से होंगे, वो भी TMBU और Munger University के बुक है, साहित्य भवन पब्लिकेशन का है, तो उससे आप लोगों को सिर्फ OBJECTIVE कराए जाएंगे। तो आप लोग चैनल पर बने रहे और होगा तो आप लोग का जो न्यू बुक आएगा तो उसका भी आप लोगों को एनालिसिस करके दे दिया जाएगा कि कौन कौन उसमें सही है गलत है। तो आप लोग चैनल पर बने रहे और हर अपडेट के लिए Telegram channel अवश्य ज्वाइन करें और वीडियो को देखते रहे। आप लोगों का वीडियो और भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.